नमस्कार दर्शकों, आप जुड़ चुके हैं योगेश वद्स के साथ दोस्तों रहतक चोहरा हत्याकान में हर दिन नई खुलासे हो रही है आज भी इस केस में एक बड़ा खुलासा पुलिस ने किया है दरसल पुलिस जब अभिशेक को कस्टडी में लेकर पूछताच कर रही थी तो वो कभी हसता तो कभी रोने लगता इसलिए पुलिस को जरा उसके मानसिक संतुलन पर शक हुआ इसको लेकर पीजी आई के डॉक्टरों से उसकी मानसिक स्थिती की जाच करवाई जाच में अब वो पूरी तरह से स्वस्थ पाया गया है मतलब अभिशेक ने ये हत्याकांड पूरे होशो हावाज में अंजाम दिया अपनों की जान लेते समय उसके हाथ जरा भी नहीं कापे SIT की जाच में अभी तक अभिशेक ही मुखे और अकेला आरोपी है साजिश में कोई और दूसरा सनलिप्ट नहीं पाया गया है उसके दोस्त के खिलाफ भी पुलिस को कोई सबूत नहीं मिला है आरोपी को रिमान खत्म होने पर कोर्ट में पेश किया जा सकता है चर्चा है कि अगर चोहरे हत्याकांड में पिस्तोल प्रदीप के पास से बरामद हो जाती तो हालात बिलकुल अलग होते सब ही शक करते कि प्रदीप ने ही सभी की हत्याकर खुद को गोली मार कर आत्म हत्या कर ली है लेकिन होनी को कुछ और मंजूर था पिस्तोल नहीं मिलने पर शक अभी शेक पर गया और वो पकड़ा गया डियस्पी गोरक पालराना ने बताया कि आरोपी के खिलाफ जांच लगबग पूरी कर ली गई है उसके खिलाफ परियाप सुबूत एकत्रित किये गए है बेशक हत्याकांड का कोई गवा नहीं है उसके खिलाफ जल्द ही चालान कोर्ट में पेश किया जाएगा उसका मुकदमा फॉस्ट रेक कोर्ट में चलाने की कोर्ट से मांग की गई है उसे सक्त से सक्त सजा हो इसके लिए पुलिस जल्द चालान पेश करेगी दरसल डोक्टरों ने बताया कि अभिशेक पूरी तरह से सुष्थ है अभिशेक कभी रोने का नाटक करता था तो कभी वो हसने लगता था कई बार अपने माबाप को उसने याद किया और कई बार उसने ये भी कहा कि भगवान को यही मनजूर था उसकी मांसिक स्थिती का पता लगाने के लिए पुलिस ने पीजियाई के मनोच चिकितसकों से उसकी जाँच करवाई थी चिकितसकों ने उसे बिलकुल स्वस्त बताया है दरसल अभिशेक हत्याकांड को अंजाम देने के बाद अपने माता पिता के जेवर चुरा ले गया था ऐसा उसने इसलिए किया ताकि वो लोगों को लगे कि घर में लूट पाट हुई है और बदमाशों ने लूट के इरादे से घरवारों का कतल कर दिया हलाकि अपनी बहन तमना के जेवर उसने नहीं निकाले है पुलिस जाच में ये बात सामने आई है पुलिस जाच में ये भी सामने आया कि मोनू ने हत्याकांड को अंजाम देने के बाद दिल्ली बाईपास होटल तक जाने के लिए रास्ते में 30 मिनट का समय लिया इस दोरान उसने रास्ते में स्कूटी रोग कर नहर के पास पिस्टल छिपा दिया था वो कई जगों पर कैमरे पर भी नजार आया इससे पुलिस को अभिशेक पर शक गहराता जा रहा था पुलिस ने अभिशेक से सक्ती दिखाई और फिर वो तूटता चला गया और उसने सारे राज खोलने शुरू कर दिये उसने पूश्ताच में सब कुछ बताया कि कैसे उसने घरवालों को जान से मारा कारण में भी सब कुछ साफ है कि हत्या आकर किन वजों से की गई दोस्तों आज की सिरीज में बस इतना ही देश दुरिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें किनन मीडिया नमस्कार